जैहन दोस्तों कैसे हैं आप सब आशा करता हूँ महादेव की क्रपा से आपस अभी बहुत अच्छे होंगे आज हम उत्राखंड के 5 केदारों मेंसे सबसे बड़े केदार बाबा केदानात यात्रा और धर्टी का स्वर्ग कहे जाने वाले बैकूंड धाम याने की बद्रिनात धाम की यात्रा एक सांथ बजट में सिर्फ 500 रुपे में कैसे पूरी की जाए इस बारे में एक complete टूर प्लैन को लेकर बात करने जा रही है जिससे आपके समय और पैसे दौनों की बच्चत हो सके मैं दावा करता हूँ कि अगर आप ये वीडियो बिना escape की हुए पूरा देखते हैं तो आपके मन में कोई भी doubt नहीं रहेगा बाबा के दानात की यातरा 3500 रुपे में कैसे पूरी की जाए इस पर बहुत जल्द एक full tour plan वाला वीडियो चैनल पर upload होने वाला है तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए और bell notification को on कर लीजिए एक जरूरी सूचना ये वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी तो आप end तक जरूर देखेगा अन्य तक कोई भी important बाद आपसे छूट सकती है और इस वीडियो में मैं आपको सटीक जानकरी देने की कोशिश करूँगा कि आपको केदानात और बद्रिनात दर्शन एक ही बार में कैसे करना है और मैं ये भी बताऊंगा कि इस दो धाम की यात्र के लिए आपको कितने दिन का trip plan बनाना चाहिए वहाँ पर stay करने की और खाने पीने की क्या क्या वेवस्ता होगी आप अपने साथ क्या क्या सामान लेकर जाएं दोना धामों के आरती दर्शन का समय क्या होता है वहाँ पर आपको किस तरह की facility देखने को मिलेगी आपको एक perfect budget planning कैसे करनी है तो दोस्तों बने रहिए का इस वीडियो में एक एक करके सारी बातों का विस्तार पूर्वा गवर्णन करूंगा जिससे आपको सही मागदशन मिल सके और वहाँ पर आपको यात्रा करते समय कोई भी परेशानी ना आए वीडियो को future में भी देख सकें इसके लिए वीडियो को लाइक जरूर कर दें ताकि ये वीडियो प्लेलिस्ट में हमेशा के लिए सेव हो जाए बस कमेंट में हर हर महादेव और जैबद्री विशाल लिख दीजिए ताकि महादेव का अश्यरवाद आप पर भी हमेशा बना रहे हर हर महादेव जैबद्री विशाल तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू, इस वीडियो के पहले पार्ट में हम बाबा केदारनाथ और दूसरे पार्ट में हम बद्रिनाथ धाम की फुल जानकारी देंगे, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आपको केदानाथ और बद्रिनाथ धाम की यात्रा के लिए कितने दि रेजिस्टेशन कर लीजेगा और रेजिस्टेशन स्टार्ट हो चुके हैं रेजिस्टेशन कैसे किया जाता है उस पर एक डेडिकेटेड वीडियो मैंने चैनल पर पहले ही अप्लोड कर चुका हूँ उपर आई बटन पर लिंक दे दिया है इसके लावर डिस्क्रिप्शन प प्रेजिस्टेशन से कुछी दूरी पर बस स्टेंड है तो आप बस स्टेंड में जाकर काउंटर से भी अपने लिए बस का टिकेट ले सकते हैं इस वीडियो में हम बज़ेट ट्रिप की बात करेंगे तो आपको बस से जाना ज्यादा एकनॉमिकल होगा अगर आप बस स्ट एक हजार से बारा सो रुपे तक चार्ज लग सकता है पर मेरी माने तो जागर डारेक्ट आप काउंटर से टिकेट ले लीजेगा वही काम आपका पांच सो रुपे में पूरा हो जाएगा हरिदवार से पहली बस सुबा तीन बजे और आखरी बस सुबा नौ बजे तक चलत देगी बीच बीच में खाने के लिए बस रुखती है तो आप अराम से ब्रेकफास्ट या लंच कर सकते हैं अगर आपके साथ बच्चे हैं तो मैं सजिस्ट करूँगा कि आप बिस्किट या चिप्स के पैकेट अपने साथ में जरूर रखें मान लीजे अगर आप शाम तक परिया के लिए बस पकड़ लीजे इसके अलावा आप हरिद्वार से परसनल टैक्सिये केब बुक करके भी जा सकते हैं स्विफ्ट का किराया तीन हजार से चार जार तक का और बुलेरो जैसी गाड़ी का पांच हजार से शहजार रुपर परड़े का किराया होता है इनका एक्जेक्ट किराया तो नहीं बता सकते क्योंकि ये मन्थ और रच के अकॉर्डिंग चेंज होता रहता है तो ये रही बात डे नमबर वन की यानि कि हमारा पहला दिन हरिद्वार से सोन प्रेक्सिल बस यात्रा में ही निकल जाएगा अब बात करते हैं आपको केदानात और बदिनात यात्रा के लिए किस्से में जाना चाहिए तो अगर मैजून की बात करें तो वहाँ पर काफी ज़्यादा भीड होती है क्योंकि गर्मी छुटी का सीजन होता है और काफी लोग वहाँ पर जाते हैं भीड जादा होने की वज़ए से सभी चीजों का रेट बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है और अगर आप जुलाई अगस्त में जाते हैं तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश का सामना करना पड़ सकता है और मांजून भी आपकी यात्रा का मज़ा किरकरा कर सकता है इसलिए बारिश के सीजन को एवाइट करिएगा और अगर आपक गौरी कुड में इस्टे को लेकर, अगर आप सितंबर में जाते हैं तो रूम का चार्ज 500 रुपे से 15 रुपे और डॉरमेट्री का 300 से 400 रुपे पर पर संद होता है, वहीं अगर आप पीक सीजन मई जून में जाते हैं, तो यही रूम का चार्ज आपको 3000 से 5000 रुपे तक दे 500 रुपे से 300 रुपे तक हो सकता है, इसके अलावा वहाँ पर मेगी और आलू के पराठे एजली अविलेबिल हो जाते हैं, अब बात करते हैं डे नमबर टू की, तो डे नमबर टू में आप अरली मॉर्निंग जल्दी जाग जाएए, तीन से चार बजे तक, और सोन प्रैक से 50 रुपे पर परसन का चार्ज देकर आप शेरिंग जीप से गौरी कुन पहुंच जाएए, गौरी कुन वही जगह है जहां से केदनात बाबा की पैदल ट्रैकिंग की यात्रा शुरू होती है, गौरी कुन में ही गौरी माता का मंदिर बना हुआ है, तो आप दर्शन करक कि यहां से हर हर महादेव का नारा लगाते हुए 20-22 किलिमेटर की पैदल यात्रा शुरू कर सकते हैं, अगर आप अपनी यात्रा सुबह 6 बजे शुरू करते हैं, तो आप हाडली दिन में 1 बजे या 3 बजे के आसपास मंदिर तक पहुंच जाएंगे, यह डिपेंड करता ह कि आपका स्टेमना कितना है और आप किस इंटेंसिटी से चल रहे हैं, तो आगे बात करते हैं कि साथ में क्या-क्या लेकर जाएं, तो मैं आपको बता दूँ, इस्पेशली आपको गरम कपड़े, जैसे की गलव्स, जैकेट, विंटर कैप, इनर लेकर जाना ही होगा, वहा आपको जगे जगे पर वाश्रूम की फैसलिटी देखने को मिल जाएगी, और जगे जगे पर फरस्टेट सेंडर भी आपको देखने को मिल जाएगा, ट्रैक करते समय आपको पानी पीने की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, क्योंकि जब आप ट्रैकिंग करेंगे तो बीच बीच में आपको पानी का बहुत नेचरी रिसोर्स देखने को मिलेगा, मोबाइल नेटवक की बात की जाएगी तो कॉलिंग की सुविधा अराम से देखने को मिल जाएगी, इसके अलावा आप अपने साथ पावर बैंक, विक्स, सरदर्द की दवा और मूव स्प नहीं किया है, तो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि लाइक और सब्सक्राइब क्यों नहीं किया, इसका क्या रीजन है, इससे जदा एज़ी वे में आपको कोई नहीं समझा पाएगा, तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप चनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मिटिव वीडियो का लाब आपको हमेशा मिलता रहे, अब आगे बात करते हैं, रिजिस्टेशन फॉर्म को लेकर, तो आपका रिजिस्टेशन फॉर्म कहीं भी चेक हो सकता है, जब उसको स्कैन किया जाएगा, तो आपको दर्शन के लिए एक टोकन दे दिया अगर आप सेम डे में ही दर्शन करना चाते हैं, तो आप अपने लिए एक टोकन ले लिजिए, मंदर के नियरबाई आपको टोकन काउंटर से मिल जाएगा, उस टोकन में आपके दर्शन करने का टाइमिंग मेंशन होता है, और ये टोकन चार घंटे के लिए वैलिड होगा अगर केदानात मंदर के आरती की बात की जाए तो पहली आरती सुबह 6 बजे और दूसरी आरती शाम को 6 बजे होती है, मंदर दर्शन के लिए सुबह 5 बजे से रात 9 बजे तक खुला रहता है, आप लाइन में लग जाएए, हर हर महादेव का नारा लगाते हुए, बाबा क के दर्शन कीजिए, बाबा के दर्शन करने के कुछी देर बाद आप वहाँ पे विश्राम करके वापस भी आ सकते हैं, अगर आप चाहें तो वहाँ पे नाइटी स्टे भी कर सकते हैं, टैम्पेल के नियर स्टे करने के लिए तीन आप्शन होते हैं वहाँ पर, पहला GMVN क फेर 7,720 रुपे और डॉर्मेटरी का किरायत 370 रुपे होता है नंदी कॉंप्लिक्स बेस केम की डॉर्मेटरी का फेर 1146 रुपे और ग्राउंडेड बैड़ेट का फेर 810 रुपे पर बैड होता है दोस्तों GMVN का एकोमेडेशन कंप्लीटली फुल हो चुका है आप चेक कर सकते हैं अगर आपको कोई स्लोट खाली मिलता है तो आप जल्दी से बुक कर लीजिए जुलाई और अगस्त जो मानसून के महीने होते हैं यहाँ पर तो आपको स्लोट खाली मिली जाएगा अगली बात करते हैं डे नंबर 3 की तो आप महादेव दर्शन करके देर की वापस पैदल यातरा शुरू कर दीजिए आपको मंदर से गौरी कुन के लिए वापस आएंगे तो आपको लगबग 5 घंटे लग सकते हैं यह तो होगे आपका तीसरे दिन सोन परयाग तक वापस पहुंच जाएंगे और यह इस तरह कंप्लीट हो जाएगा अब आप वहाँ पर गंटे में बद्रिनाथ तक पहुंच जाएंगे जिसका किराय लगबग 600 रुपे से 700 रुपे तक होता है आप शाम तक बद्रिनाथ पहुंच चुके होंगे तो आपको बद्रिनाथ में ही होटल धर्मशाला और डॉर्मेटरी देखने को मिल जाएगी तो आप वहाँ पर स् बद्रिनाथ मंदिर के पास ये गरम पानी का नारत कुंड भी है ऐसा कहते हैं कि अगर आप यहाँ इसनान कर लेते हैं तो आप संसार चक्र से मुक्त हो जाते हैं तो आप यहाँ पर इसनान करके फिर बद्रि विशाल जी के दर्शन करना बहुत ही शुब बाना जाता है बद्रिनाथ धाम के दर्शन करने के बाद आप वहीं पर इसनाना विलेज भी जा सकते हैं इसके बाद आप वहाँ से प्रिस्तान ले लिजे बद्रिनाथ से आपको डारेक्ट हरिद्वार के लिए बस मिल जाएगी अगर आपको बस नहीं मिलती है तो फिर आप असानी से पहुँच सकते हैं हरेद्वार आने में आपको लगबग 10-12 घंटे लग जाएंगे इस तरह हरेद्वार आने में आपका पांचवा दिन भी कम्प्लीट हो जाएगा जहां पर भी आप स्टे करेंगे तो वहाँ पर होटल में आपको गरम पानी की अच्छी विवस इसता रहती है क्योंकि ऊपर काफी ठंड होती है चलिए अंतिम बात करते हैं इस केदानात यात्रा और बद्रिनात दो धाम की यात्रा को करने में एक वेक्ति का कुल खर्चा कितना आएगा हरेद्वार से सोन प्रियाक तक का बस का किराया 600 रुपए सोन प्रियाक या गौर आने के बाद वापस हरेद्वार तक जाने का 700 रुपए होगा तो इस तरह से टूटल खर्चा 4500 रुपए हुआ अगर एक्स्ट्रा खर्चा 1000 रुपए भी मान लिया जाए तो 5500 रुपए में ये बजट ट्रिप आसानी से कंप्रीट हो जाएगी दिखो दोस्तों बजट ट टूटल खर्चा हाडली 5500 रुपए या उससे कमी आएगा इस तरह आप के दानात और बंदिनात की दो धाम यातरा एक साथ कंप्लीट कर लेंगे दोस्तों ये जो खर्चा मैं बता रहा हूँ ये ओफ सीजन सितंबर एक्टूबर के लिए बता रहा हूँ अगर यहीं आप आउन सीजन यानि की मई जून में जाते हैं तो ये खर्चा आपको 8000 से 10,000 रुपए तक भी हो सकता है तो ये था हमारे के दानात और बंदिना धाम की यातरा का कम्प्लीट विवरन आई होप आपको ये पसंद आया होगा इसके बावजूद भी अगर आपके मैं में कोई डाउट या सवाल है तो आप कमेंट करके मुझे सवाल पूच सकते हैं मैं वहीं पर आपको आंसर कर दूँगा आप किसी दूसरे वीडियो में खो जाएं इससे पहले यातरा जीवन चैनल को सब्सक्राइब कर लें आज के वीडियो में फिलाल इतना ही आप से फिर मुलाका होगी एक नए वीडियो में एक नए यातरा के साथ एक नए जैनकारी के साथ आपकी यातरा मंगल मैं हो जै हिन जै भारत हर हर महातेर जै बद्री विशाल